हेई गैस वल्कम बैक टू दिस चैनल तो आज चंदर ग्रेहन है ये साल का दूसरा सबसे बड़ा चंदर ग्रेहन है जो आज लगने जा रहा है ग्रेहन आज रात 11 बच के 15 मिनट से शुरू होकर देर रात 2 बच के 34 मिनट तक रहेगा ग्रेहन के कुल अबदी 3 गंटे 19 मिनट तक रहेगा खास बात यह है कि यह है एक उपचाया चंदर ग्रेहन है ग्रेह को यूरप, आफरीका, एश्या और अस्ट्रेलिया में देखा जा सकता है उपचाया ग्रेह मानव जीवन पर बहुँ ज़्यादा प्रभाव नहीं डालता है लेकिन इस बार उपचाया ग्रेह लोगों को परिशानी में डाल सकता है जो तीशी शास्त्रों के दोरान देश के कई हिस्सों में तुफान, चक्रवाद जैसी प्राकिर्तिक आपदा आने की संभावना बताई जा रही है इस समय कही ग्रेह वक्री अवस्था में है, कही ग्रेह राशी भी परिवर्तन करने वाले हैं इन सभी ग्रेहों का परभाव सभी राशियों पर पढ़ने वाला है तो आईए जान लेते हैं कि किस ग्रेह का किस राशी पर कितना परभाव पढ़ेगा और इनसे कैसे बचा जा सकता है, तो शुरू करते हैं मेश राशी से ग्रह से परिशानिया बढ़ेंगी दोका मिल सकता है ग्रह के बाद तिल और गुड का दान करें वरिश राशी वाले अप्यश और शारी रिकष्ट का योग कंबल उनिवस्तर दान करें बगवान विश्णो का मंत्र ओम नमे भगवते वासू देवाए नमहा का जाप करें मिथुन राशी वाले वैपार में नुकसान पती पतनी दोनों को मिल कर गाएं को हरा चारा खिलाना होगा फल और हरी सबजियां का दान करें करक राशी वाले शूतर प्रास्त होंगे करियर में उन्नती होगी गुड का दान करें सिंग राशी वाले नीजी जीवन में अच्छा अनुभव करेंगे गुड और शेहत का दान करें कन्या राशी वाले चिंता बढ़ेगी महिला पक्ष से कस्ट मिलेगा करजों में बढ़ोतरी गुड तिल और अनाच का दान करें तुला राशी वाले चिंता में इजाफा सिर दर से परिशानी गरम वस्तर कंबल पुस्तकों का दान करें वरेशिक राश्य वाले चोट निवेश से नुकसान हो सकता है सफे तिल, गुर्ड, दोद्ध और गेहूं का दान करें धनूर राश्य वाले चोट, DRGhtना की आशंका, घी, शह तिल और गुर्ड का दान करें मीन रशी वाले परिवार में सुखो की बढ़ोतरी होगे गुडग घी और चने की दाल का दान करें और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज हीट दे लाइक बटन और दो नोट फॉर्गेट सब्सक्रेब तो इस चैनल